हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है मेरे YouTube channel A S R the expert में। हम लगभग मार्च के आखिरी हफ्ते के आसपास में पहुंच चुके हैं। टैक्स बचाने के लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टाइम पीरियड होता है जब आप ELSS scheme के अंदर में इन्वेस्टमेंट के बारे में सोचते हैं। ELSS की फुल फॉर्म होती है इक्विटी लिंक सेविंग स्कीम्स, मतलब इक्विटी में पैसा लगाकर आपका जो सेविंग प्लान चलता है उसको बोला जाता है। एल आई सी वाले भी या इंश्योरेंस वाली कंपनीज भी काफ़ी सारे ELSS fund लाते हैं, लेकिन वहाँ पे ना फंसना क्योंकि वहाँ पे 20 से 25 साल का लॉक इन पीरियड होता है जहाँ पे पैसे बर्बाद होने की पूरी अपॉर्चुनिटी रहती है। आप काम करेंगे MUTUAL FUND के थ्रू जहाँ पे आपको बेनिफिट रहता है। ELSS के थ्रू मैं आपको आज बताऊंगा टॉप 5 MUTUAL FUND कौन से हैं जहाँ पे आपको अच्छी अपॉर्चुनिटी है कमाने की, और उसमें से जो टॉप रैंकिंग फंड है उसको डिस्कस करेंगे डिटेल के साथ में। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट, प्लीज़ चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। अब शुरुआत करते हैं ELSS के संग में। जैसी बेसिकली टैक्स बचाने के लिए आपको अंडर सेक्शन 80C के अंदर में 1.5 लाख रुपए तक की लिमिट मिलती है, जिसके अंदर में आपको वेरियस ऑप्शंस अवेलेबल होते हैं। प्रोविडेंट फंड PPF का ऑप्शंस आपके पास में अवेलेबल होता है। फिक्स्ड डिपॉजिट के थ्रू भी आप यहाँ पे इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं और साथ ही साथ में आपको MUTUAL FUND के थ्रू भी आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। तो यहाँ पे क्या होता है, गवर्नमेंट लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट को बढ़ावा देने के लिए आपको प्रोत्साहन करते हैं, जिसमें आपकी इन्वेस्टमेंट के में अगर 1.5 लाख तक के अमाउंट में आपको टैक्स में छूट मिलती है। अगर आप देखेंगे PPF में 15 साल के लिए अप्रॉक्सीमेटली लॉक इन रहता है आपको। यहाँ पे फिक्स डिपॉजिट के अंदर में 5 साल से बड़ी फिक्स डिपॉजिट में ही आपको छूट मिलती है। ज़्यादातर इन्वेस्टमेंट आपकी लंबे टाइम ओरिजिन की होती है, जबकि MUTUAL FUND में जो ELSS scheme में इन्वेस्टमेंट करते हैं तो वहाँ पे आपको सिर्फ 3 साल का लॉक इन पीरियड होता है, मतलब सबसे शॉर्टेस्ट लॉक इन पीरियड यहाँ पे अवेलेबल होता है। ELSS scheme में अगर जैसे 80C के अंदर में आप 1.5 लाख रुपए की छूट मिल जाए, 1.5 लाख की इन्वेस्टमेंट अगर आप इस MUTUAL FUND में करते हैं एक साल के अंदर में, तो आप जानेंगे, देखिए आपके स्लैब के अकॉर्डिंग आपको डिस्काउंटिंग समझ पे आ सकती है। अगर आप 30% के स्लैब में एप्लीकेबल होते हैं तो 1.5 लाख रुपए के ऊपर में अप्रॉक्सीमेटली पैंतालीस हज़ार रुपये आपको छूट मिलती है, प्लस 4% का उसके ऊपर में सरचार्ज लगता है, तो वहाँ पे आपको दिखाई सेस लगता है, तो वहाँ पे आपको दिखाई देगा छियालीस हज़ार आठ सौ रुपये तक का डिस्काउंट आप टैक्स बचा सकते हैं। मतलब आपने 1.5 लाख रुपए लगाकर छियालीस हज़ार रुपये एक टाइम पे ऑन स्लॉट आप डायरेक्टली कमा रहे हैं। 30% की रिटर्न्स तो आपको <laughs> वो डायरेक्टली दिखाई दे सकती है अगर आप इस ELSS scheme के अंदर में इन्वेस्टमेंट करते हैं तो। और उसके अलावा आपको एडिशनल एडवांटेज में जो ये इन्वेस्टमेंट फंड्स रहेंगे ये आपको कमा के देंगे आने वाले टाइम के अंदर में है। तो ये एक चीज़ आपको देखनी पड़ेगी। यहाँ पे एक चीज़ का आपको ध्यान रखना पड़ेगा, फिक्स्ड डिपॉजिट PPF के कंपेरेटिवली थोड़े रिस्की ज़रूर रहते हैं क्योंकि मार्केट के उतार चढ़ाव से डायरेक्टली लिंक रहते हैं, लेकिन साथ ही साथ में एक चीज़ देखनी पड़ेगी, यहाँ पे आपको ग्रोथ अपॉर्चुनिटी बहुत अच्छी मिलती है। अब सीधा पॉइंट के अंदर में आते हैं, हमने ELSS के बारे में जान लिया क्या होता है, क्यों करना चाहिए ELSS MUTUAL FUND। 3 साल का लॉक इन पीरियड होता है, इस चीज़ को हमेशा ध्यान रख के करें है।
और साथ ही साथ में हम ये मैं पहले ही आपको बता दूं, E L S S mutual fund में क्योंकि तीन साल का लॉक इन पीरियड होता है from the date of your investment, तो आपको यहाँ पे एस I P में इन्वेस्टमेंट की सजेशन नहीं दी जाएगी मेरी तरफ से। मैं सोचूंगा कि अगर आपको इन्वेस्टमेंट करना है तो यहाँ पे LUMPSUM में इन्वेस्टमेंट करी जा सकती है। जिस तरह से मार्केट अभी काफ़ी डाउन में चल रही है अपने टॉप से, और हमारे पास में लगभग लास्ट वीक ही अवेलेबल है टैक्स बचाने के लिए, तो यहाँ पे हम इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं LUMPSUM में। और जिस भी अमाउंट को आप बचाना चाहते हैं, अगर आप वन फिफ्टी में से कुछ पोर्शन को कवर कर चुके हैं तो बचे हुए पोर्शन के लिए आप एल आई सी या मतलब इंश्योरेंस में पैसा लगाने की जगह पे E L S S scheme के अंदर में पैसा लगाएं, आपको बहुत अच्छी रिटर्न्स देगा। अब टॉप फाइव फंड्स के बारे में आते हैं, मैं पांचों फंड आपको एक साथ में दिखा देता हूं ताकि वीडियो थोड़ी छोटी बने। कैनरा रोबोका का फंड देखेंगे आप यहाँ पे फाइव स्टार रेटेड फंड है, 1724 का एसेट अंडर मैनेजमेंट, पांच साल में 20 परसेंट के रिटर्न दिए। एक लाख रुपए अगर पांच साल पहले इन्वेस्टेड करे होते तो लगभग दो लाख अड़तालीस हजार रुपए यहाँ बन जाते। बी ओ आई एक्सा का हमारे पास में टैक्स एडवांटेज फंड है, ये भी फाइव स्टार रेटेड फंड है, बहुत छोटी एसेट अंडर मैनेजमेंट है तीन सौ अट्ठानवे की, इसलिए एक्सपेंस रेशो आप देखेंगे थोड़ी हायर साइड में देखेंगे one point five one percent की, बीस परसेंट के रिटर्न पांच साल में इसने भी दी है। कोटक टैक्स सेवर स्कीम्स आती है, यहाँ पे फोर स्टार रेटिंग के अंदर में आएगा, 0.85 परसेंट की इसमें एक्सपेंस रेशो है। एसेट अंडर मैनेजमेंट 1679 का है यहाँ पे और लगभग 18 परसेंट के रिटर्न पाँच साल में दिए। एक लाख रुपए यहाँ पे दो लाख अट्ठाईस हजार रुपए बन जाते हैं अगर LUMPSUM में इन्वेस्ट करा होता तो। Axis long term equity fund, अब टॉप टू फंड की बात करते हैं, जो मेरे को कोई भी ELSS फंड पूछता है तो मेरे को परंपरागत रूप से ये एक्सिस का लॉन्ग टर्म इक्विटी फंड काफ़ी अच्छा लगता है। ये फोर स्टार रेटिंग है अभी करंट में, 0.72 परसेंट अगर एक्सपेंस रेशो देखो तो अभी तक के बाकी फंड के कंपेरेटिव इसकी अच्छी है। और एसेट अंडर मैनेजमेंट में सबसे बड़ा फंड है मार्केट का अवेलेबल ELSS के अंदर में, सत्ताईस हज़ार दो सौ सोलह करोड़ रुपए के एसेट अंडर मैनेजमेंट है। पाँच साल के अंदर में रिटर्न अठारह परसेंट है, कंसिस्टेंट है अपनी परफॉर्मेंस को लेकर over the period of time, और एक साल के अंदर में अप्रोक्सीमेटली दो लाख अट्ठाईस हजार रुपए की, पाँच साल में दो, एक लाख रुपए जो आपका इन्वेस्ट होता है दो लाख अट्ठाईस हजार रुपये बन जाता। अब मेरा ही एसेट टैक्स सेवर फंड की बात करूं तो 0.28 परसेंट एक्सपेंस रेशो, मतलब सबसे अच्छी एक्सपेंस रेशो, सबसे मिनिमम एक्सपेंस रेशो आपको यहाँ पे दिखाई देगी। फाइव स्टार रेटेड फंड है, एक्सपेंस रेशो और एसेट अंडर मैनेजमेंट की बात करता हूँ तो 6,350 करोड़ का एसेट अंडर मैनेजमेंट है और 24 परसेंट की रिटर्न इसने दी है पाँच साल में। और इनफैक्ट अगर एक साल के अंदर भी देखें तो अप्रोक्सीमेटली तिहत्तर परसेंट की रिटर्न एक साल में भी दी है और दो लाख तिरानवे हज़ार रुपये हो जाते हैं एक लाख अगर आपने यहाँ पे लगाए होते हैं। इसको थोड़ा डिटेल से देखें तो आप देख सकते हैं एनएवी इसकी 27.42 की चल रही है अभी 17 मार्च के अराउंड मैं इसको देखता हूँ। फाइव स्टार रेटिंग है, एक्सपेंस रेशो जैसे बताया था 0.28 परसेंट की पड़ेगी। इसमें सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ आप इसके चार्ट की तरफ में अगर आप देखेंगे निफ्टी फिफ्टी के संग में इसको कंपेयर करते हैं, आप चार्ट देखिए, इसने कंटिन्यूस लेवल पर किसी भी पॉइंट ऑफ टाइम पे निफ्टी फिफ्टी को पिछले 2016 से अगर कंपेयर कर रहे हैं, हर पॉइंट ऑफ टाइम पे बहुत अच्छी तरह से बीट करा है। तो ये आपके फंड मैनेजर की अच्छी परफॉर्मेंस को दर्शाता है। इसके बाद में अगर रिटर्न्स को देखते हैं LUMPSUM के बेसिस में तो आपको दिखा देगा अलग अलग पैरामीटर में किस तरह से आपको कमाई करके देता है। ये दस हज़ार रुपये अगर आपने इन्वेस्टेड करे होते है LUMPSUM में तो एक बारी में आपको दिखाई देता है अट्ठाईस हज़ार रुपये की रिटर्न हो जाती है अगर 2016 से आपने इन्वेस्टमेंट करा था पाँच साल के पीरियड में है। और यही एसआईपी रिटर्न, देखिए एसआईपी में क्या होता है, आपका पैसा ब्रेक होकर इन्वेस्टेड होता है, तो यहाँ पे आपको समझना पड़ता है कि रिटर्न्स जो है आपके हज़ार रुपये लगाते हैं तो साल में बारह हज़ार लगते हैं और आपके पाँच साल में साठ हज़ार रुपये इन्वेस्टेड एक लाख तीन हज़ार रुपये बन जाते हैं, बाईस परसेंट की एनुअलाइज रिटर्न्स यहाँ पे आपको मिलती। अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, जब भी किसी MUTUAL FUND को देखते हैं तो फंड मैनेजर का नाम, जैसे मिस्टर नीलेश सुराना है, इनके बहुत ही एक्सेप्शनल फंड मैनेजर हैं। कभी टाइम मिले तो उनके बारे में डिटेल से पढ़ने की कोशिश करना, बहुत ही परफेक्ट MUTUAL FUND manager हैं। और उनकी अगर देखेंगे तो यहाँ पे 61 स्टॉक्स के अंदर में इन्वेस्टमेंट कर रखी है और स्टॉक्स देखिए लगभग निफ्टी 50 के टॉप टेन स्टॉक्स के संग में जा रहे हैं, क्योंकि लॉन्ग टर्म होराइजन मतलब तीन साल का लॉक इन पीरियड है। अगर आप इसमें एक बार एंटर कर गए तो आपको एग्जिट करने की ये अपॉर्चुनिटी नहीं मिलती तीन साल से पहले। तो अगर कभी आप लंबे टाइम पीरियड के लिए मतलब अपना पैसा किसी के हाथ में सौंप रहे हैं तो आपको श्योर शॉट होना पड़ता है कि वो अच्छी जगह पे इन्वेस्टमेंट करें। H D F C, Infosys, I C I C I, Axis bank, T C S, S B I, Reliance. देखिए इन्होंने रखे तो टॉप टेन स्टॉक्स वही हैं, लेकिन उनकी वेटेज हिला दी है। जहां पे आपको रिलायंस टॉप रैंकिंग में दिखाई देता है निफ्टी के अंदर में, यहाँ पे उसको लगभग सेवन्थ और एट्थ पोजीशन पे दिया गया है, क्योंकि ज़्यादा अच्छी अपॉर्चुनिटी HDFC bank और इन्फोसिस, आईसीआईसीआई में इनको, एक्सिस बैंक के अंदर में इनको दिखाई दे रही है। तो उस तरह से इनकी वेटेज के संग प्ले करा गया है। भारती एयरटेल, मारुति सुजुकी, जेके सीमेंट और बाकी जो नंबर ऑफ स्टॉक्स हैं वहाँ पे काफ़ी अच्छे से प्ले करा है। अब इसकी सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ टैक्स रेट के ऊपर में बात करते हैं तो जैसे मैंने आपको बताया ELSS scheme के अंदर में तीन साल का लॉक इन पीरियड होता है, आप उससे पहले पैसा निकालते हैं तो आपको अलाउड नहीं होएगा। तीन साल के बाद भी इनफैक्ट आपको तीन साल के बाद भी अगर आप देखेंगे तो दस परसेंट का ही लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन लगेगा, वो भी तब जब एक लाख से ऊपर की अर्निंग होएगी। ये एग्जाम्पल के लिए आपने डेढ़ लाख रुपए लगाया, वहाँ पे आपने सत्तर हज़ार रुपये की अर्निंग होती है तो उसके ऊपर में किसी तरीके का टैक्सेशन नहीं लगेगा। तो अर्निंग के ऊपर भी कोई टैक्सेशन नहीं है, जो आप इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं उस अमाउंट के ऊपर भी आपको थर्टी परसेंट का एक्स्ट्रा एडवांटेज मिल रहा है। ELSS scheme definitely एक गो अहेड है जिसमें आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं और अपने पैसे को बचा सकते हैं। एक स्मार्ट इन्वेस्टर्स हैं तो ELSS scheme को डेफिनेटली यस बनता है। उम्मीद करता हूँ अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें।